Hello, welcome to my student support system. आज की चाइल्ड हेल्थ की क्लास में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा विषय है समाज में लड़कियों की स्थिति के बारे में, जिनको विशेष अटेंशन की जरूरत है। ये लेक्चर आप Hindi में देख रहे हैं। यदि इसी लेक्चर को आपको इंग्लिश में स्टडी करना है तो आप आई बटन पे क्लिक करें, वहां से आपको इंग्लिश लेक्चर का लिंक मिलेगा और आप डायरेक्ट चैनल को भी विजिट कर सकते हैं। भारत में बालिका अधिकारों और संरक्षण का जो मुद्दा है वो गंभीर चिंता का विषय है। सिर्फ लड़कियां ही नहीं, महिलाओं को भी भेदभाव का शिकार होना पड़ता है। जेंडर पूर्वाग्रह अशिक्षित और सामाजिक रूप से जो पिछड़ा वर्ग है उनमें अधिक देखा जाता है। बालिकाओं के आगमन से ही, जैसी उनका जन्म होता है वहीं से जीवन के हर पड़ाव पर भेदभाव, अपमान और उत्पीड़न का सामना उन्हें करना पड़ता है। और जब स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा, विकास के अवसरों की बात आती है तो उससे उसके लिंग के कारण ही उपेक्षित किया जाता है। लड़कों को ज़्यादा प्राथमिकताएं दी जाती हैं और लड़कियों को उपेक्षित किया जाता है। यह बालिका यदि अपने खिलाफ होने वाले सभी भेदभावों और अपराधों से यदि बच जाती है और बड़ी होती है तो ये जो उसकी जीवित रहने का जो संघर्ष है, वो प्रक्रिया है, इसके दौरान उसका जो एटीट्यूड है वो ऐसा मोल्ड हो जाता है कि वो अपनी बच्चियों के साथ भी वैसा एक भेदभाव करना शुरू कर देती है, उन्हें दबाना शुरू कर देती है कि जो दबा हुआ या न बोलने वाला, न आवाज़ उठाने वाला जो स्टेटस है वो ही गर्ल्स के लिए एक नियति है, ऐसा उन्हें समझा दिया जाता है। ये एक साइकिल चलता रहता है और इसको तोड़ना बहुत मुश्किल है। आज यदि हम देखें कि बालिकाओं से संबंधित कौन से मुद्दे हैं मुख्य रूप से, तो वो होंगे femaleinfnticide, कन्या भ्रूण हत्या जिसको हम कह सकते हैं, nutritional deficiency, morbidity in mortality in girls, educational status, abuse and neglect और girlchildlabour. इन सबको हम एक एक करके स्टडी करेंगे और फिर कोशिश करेंगे कि उनका समाधान भी प्राप्त कर सकें, उसमें हम सहयोग कर सकें। सबसे पहला पॉइंट है femaleinfnticide, कन्या भ्रूण हत्या। कन्या भ्रूण हत्या एक जघन्य अपराध है। सरल शब्दों में यह नवजात महिला या नवजात बच्चियों को उनके जन्म के एक साल के भीतर मारने का एक जानबूझकर प्रयास है और यह सदियों पुरानी परंपरा है। पहले सेक्स डिटेक्शन बिफोर बर्थ नहीं होता था तो उस समय से ये चला आ रहा है कि बच्ची पैदा हो गई तो वो जो पहला साल है उनके लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट है। कभी भी उनको मारा जा सकता है जस्ट इसलिए कि वो लड़कियाँ हैं। जिसका मूल कारण सामाजिक बुराइयों में स्थित, जैसे गरीबी, अशिक्षा, बाल विवाह, दहेज प्रथा, क्राइम अगेंस्ट वुमेन, बालिका के साथ भेदभाव इवन जन्म से पहले ही शुरू हो गया है। जब से सेक्स डिटेक्शन टेक्नोलॉजीज आई है, उनका दुरुपयोग बढ़ा है। अगर ये पता लग जाता है कि जो गर्भ में बच्चा है वो एक बालिका है, तो भ्रूण हत्या तक करवा दी जाती है। कन्या भ्रूण हत्या कई कारकों से प्रेरित है। मुख्य रूप से एक बेटी को जो भविष्य का दूल्हा होगा उसके दहेज का भुगतान करने की संभावना सबसे बड़ा एक मुद्दा उभर कर सामने आता है। जबकि ये माना जाता है कि जो बेटा है वो बुढ़ापे में सहारा बनेगा और परिवारों को सुरक्षा प्रदान करेगा और इवन जो मृत माता पिता या पूर्वज है उनकी आत्माओं की शांति के लिए संस्कार कर सकता है, और जबकि बेटियाँ नहीं कर सकती, ये माना जाता है, जो सर्वथा अनुचित है। बेटियों को एक सामाजिक और आर्थिक बोझ की तरह माना जाता है। प्रसव पूर्व लिंग की पहचान तकनीक का दुरुपयोग करके उनका गर्भपात करवाया जाता है। भारत में वैसे गर्भपात कानूनी है, परंतु सिर्फ़ इसलिए गर्भपात करवा देना कि गर्भ में पल रहा बच्चा लड़की है, वो एक अपराध है और उसके लिए सख्त कानून है, दंड की उसमें व्याख्या या व्यवस्था की गई है। दूसरा जो इश्यू आता है वो न्यूट्रिशनल स्टेटस, पोषण की स्थिति। लड़कियों की जो पोषण की स्थिति है वो आमतौर पर लड़कों की तुलना में खराबी है परिवारों में। एक बालिका को ज़्यादा न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, स्पेशली नारित्व के विभिन्न कालों में जब वो गुजरती है, मंथली पीरियड्स में ब्लड लॉस होता है, अच्छा न्यूट्रिशन उनको चाहिए। भविष्य में वो एक गर्भ धारण करेंगी, उसके लिए उनको अच्छा न्यूट्रिशन चाहिए। परंतु बच्चों में पोषण के जो अभाव होता है वो चलता रहता है। एक बच्ची यदि कुपोषित है तो बड़ी होकर वो कुपोषित महिला बनेगी, फिर उसके जो बच्चे होंगे उनमें जो बच्ची होगी वो और कुपोषित हो जाएगी। तो ये चक्र चलता रहता है। इसे सुधारने की गुंजाइश है, सुधारा जा सकता है कोशिश करके।
पोषण संबंधी समस्याओं से जो ग्रसित बच्चियाँ हैं, उनमें और भी प्रॉब्लम्स होती हैं। इम्यूनिटी जो सिंड्रोम है वो हो जाता है। जैसे इम्यूनिटी कम होगी तो दस्त, पीलिया, निमोनिया, मलेरिया, खसरा और अन्य जो कम्युनिकेबल डिजीज हैं, उनसे वो ग्रसित रहेंगी। भारत में लगभग 50 प्रतिशत लड़कियाँ एनीमिया से पीड़ित हैं। किसी भी स्कूल में आप हीमोग्लोबिन की जाँच करवा के देखें तो वहाँ पता लगेगा। इवन जो वेल टू do families हैं, वहाँ भी एनीमिया है। कुछ भी कारण हो सकता है। खराब पोषण की ये स्थिति उन बच्चियों को जो विकास, जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है, उसको प्रभावित करती है। प्रॉपर उनका विकास और डेवलपमेंट हो नहीं पाता है। उसके बाद है मॉर्बिडिटी एंड मोर्टेलिटी। इन सब परिस्थितियों को देखते हुए जो उनमें बीमारियों होने की संभावना और इवन मृत्यु की जो संभावना है वो काफ़ी अधिक हो जाती है। सामान्य तौर पर परिवारों में बालिकाओं की चिकित्सा जरूरतों को भी अंदाज किया जाता है। किसी घर में यदि एक बच्चे को, लड़के को कुछ छोटी सी प्रॉब्लम हो गई तो तुरंत उसको लेके भागा जाता है हॉस्पिटल पर। एक बालिका को है तो वेट किया जाता है कि हो सकता है अपने आप ठीक हो जाए। और गरीब जो परिवारों में जो पोषण की स्थिति है वो तो और भी भयावह हो जाती है। ज़्यादातर इन जो बच्चियाँ हैं उनमें न्यूट्रिशन से संबंधित मॉर्बिडिटी देखी जा सकती है, कम्युनिकेबल डिजीज से संबंधित देखी जा सकती है। और यहाँ तक कि जो शिशु मृत्यु दर है, एक साल के भीतर जो मृत्यु होती है और जो पाँच साल से छोटे बच्चों की जो मृत्यु है, अगर उनका रेट भी देखें तो बच्चियों में ज़्यादा है लड़कों की अपेक्षा। लड़कियों को अगला जो है पॉइंट वो हमारा आता है एजुकेशनल स्टेटस। यहाँ भी देखें तो कंडीशन कुछ बहुत अच्छी नहीं है। वैसे लड़कियों को शिक्षित करना एक बहुत अच्छा निवेश है एक देश के लिए, रिटर्न बहुत अच्छा आएगा, परंतु लड़कियों की जो शिक्षा की स्थिति है वो बहुत अभी अच्छी तस्वीर पेश नहीं करती है। ग्रामीण क्षेत्रों में लड़कियों का एक बड़ा हिस्सा है जो कभी स्कूल गया ही नहीं, जाता ही नहीं है, एनरोलमेंट ही नहीं होता है, और जिनका हो जाता है वहाँ भी ड्रॉप आउट रेट देखी जाती है, बच्चे स्कूल छोड़ देती हैं बीच में। एक हाल ही के राष्ट्रीय आंकड़ों से ये पता लगता है कि एलिमेंट्री लेवल पर यानी प्राइमरी लेवल पर ही ड्रॉप आउट दर 4.10 परसेंट है जिनका एनरोलमेंट हुआ है उनका, और ये रेट बढ़ जाता है सेकेंडरी लेवल पर, माध्यमिक स्तर पर 16.88।
लड़कियों की शिक्षा, सुरक्षा चिंताओं, घर और स्कूल के बीच की दूरी, सह शिक्षा से संबंधित सामाजिक उदासीनता, सस्ते सैनिटरी नैपकिन्स की कमी, अलग कार्यात्मक जो शौचालयों की अनुपस्थिति स्कूलों में, सेपरेट टॉयलेट्स नहीं हैं, गरीब, ये सब बुनियादी ढांचे में जो कमजोरियां हैं, कमियां हैं, उनके कारण पेरेंट्स बच्चियों को स्कूल नहीं भेजना चाहते। और जो क्राइम उनके विरुद्ध बढ़ रहा है, अगर कोई हिम्मत करके स्कूल जाना भी चाहता है तो आपने रोज समाचारों में सुनते हैं कि रास्ते में उनके साथ क्राइम हो गया। तो ये जो सामाजिक स्थितियां हैं ये भी बच्चियों को शिक्षा प्राप्त करने से रोक रही है। इसी कारण जो मौजूदा लड़कियां हैं पढ़ाई स्कूलिंग इवन पूरी करने से पहले पढ़ाई बीच में छोड़ देती हैं। एब्यूज एंड नेग्लेक्ट, ज़्यादातर जो ये उपेक्षा है वो एक से अधिक क्षेत्रों में होती है, जैसे स्वास्थ्य हमने देखा, शिक्षा, भावनात्मक विकास, न्यूट्रिशन, इन सब जगह उन्हें उपेक्षा का सामना करना पड़ता है। और जो बालिका दुर्व्यवहार है वो भी झेलना पड़ता है, जिसमें शारीरिक, भावनात्मक, यौन शोषण, उपेक्षा और ये सारे शोषण के कई प्रकार हैं, जिसके परिणाम स्वरूप बच्चे का, बच्चियों का प्रॉपर विकास, डेवलपमेंट, ग्रोथ नहीं हो पाती है, उसे वास्तविक या संभावित नुकसान पहुंचता है। इसकी, इस व्यापक परिभाषा के अंदर मुख्य पांच प्रकार के एब्यूजेज आते हैं: शारीरिक शोषण, यौन शोषण, उपेक्षा, लापरवाही उपचार में, भावनात्मक शोषण और अन्य शोषण। वयस्कों के रूप में हम लोगों की जिम्मेदारी है कि बच्चों, बच्चियों का जो व्यवहार है उसको देख के हम आइडिया लगा सकें कि उसके साथ दुर्व्यवहार हुआ है और उन्हें बोलने के लिए प्रेरित करें, स्पीक आउट उनको करने के लिए दें, ताकि समय पर इस समस्या को ख़त्म किया जा सके। नहीं तो जो उनका शोषण कर रहा है उसका हौसला बढ़ता जाता है जितना डिले होता जाएगा। तो चाहे स्कूल है चाहे घर है, बच्चियों के व्यवहार को देखते हुए हमें पता लगाना चाहिए कि कहीं उसको शक होना चाहिए, कहीं कुछ अपराध तो उनके विरुद्ध नहीं हो रहा है। उन्हें गुड टच और बैड टच के बारे में सिखाया जाना चाहिए, पता होना चाहिए उन्हें। बच्चों को बोलने के लिए प्रेरित करें और हमेशा बच्चे को प्राथमिकता दें। कुछ भी वो थोड़ा सा भी कहने का प्रयास कर रहा है तो उसे सुने, स्थिति को अनदेखा ना करें।
उसके बाद आता है GIRLCHILDLABOUR। ये भी एक गंभीर समस्या है और सबसे बड़ी समस्या ये है कि इसका जो स्वरूप है इनविजिबल है। बहुत ही कम रिकॉर्ड या डॉक्यूमेंटेशन है जिनसे पता लगा लगा सकें कि कितना GIRLCHILDLABOUR हो रहा है। हालाँकि जो GIRLCHILDLABOUR है वो समाज में, घरों में अंधे के रूप में है, क्योंकि लड़कियाँ इवन अपनी माताओं के साथ घर के कामों में सहयोग कर रही हैं, जबकि लड़के हो सकता है स्कूल उस समय स्कूल गए हों, तो वो भी एक प्रकार का छिपा हुआ चाइल्ड लेबर है, जबकि उस समय उस बालिका को भी स्कूल जाना चाहिए। ज़्यादातर जो GIRLCHILDLABOUR है वो गैर मान्यता प्राप्त या अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में है, इसलिए उसकी आइडेंटिफिकेशन ही नहीं हो पाता। कोई महिला यदि किसी घर में कामकाज करने जा रही है, वो बच्ची भी उसके साथ जाती है, वो भी वहाँ काम कर रही है, जबकि उसको कोई खास पेमेंट नहीं मिल रही, बट वो माँ सोचती है कि घर पे अकेली रहेगी, साथ में वहाँ चलेगी, कुछ काम सीख लेगी और बाद में उसे काम में लगा दिया जाता है चाइल्ड लेबर के रूप में। यदि कहीं माँ बीमार है तो वो बच्ची जाएगी, बाद में हो सकता है वो बच्ची कंटिन्यू करे। तो ये बहुत मुश्किल है इसको रोकना। इसी प्रकार यदि बच्ची थोड़ी बड़ी हो जाती है, काम काज शुरू कर लेती है, तो वहाँ भी उसे उपेक्षा का सामना करना पड़ता है। और जो नियोक्ता हैं उनकी भी सोच ये हो जाती है कि वो अगर लड़का उसको बाल श्रम के रूप में मिल रहा है, लड़की मिल रही है, तो वो लड़की को प्रेफर करेंगे, क्योंकि वो ये मानेंगे कि वो ज़्यादा आज्ञाकारी होगी, डरपोक होगी, ज़्यादा जिम्मेदार होगी, समय बर्बाद नहीं करेगी इधर उधर, बार बार ब्रेक कम लेगी और व्यसनों में नहीं रहेगी। एक स्थान पर वो बैठ सकती है, चुपचाप बैठ सकती है, लड़कों की तुलना में मेहनती और आज्ञाकारी है और इवन वो पेमेंट भी कम मांगेगी। तो इनके कारण भी जो GIRLCHILDLABOUR है उसमें उनका शोषण लड़कों की बजाय ज़्यादा होता है। लड़कों को दी गई प्राथमिकता के कारण उनकी जो शिक्षा का स्तर है वो भी कम होता है। अब शिक्षा का स्तर कम है तो जो उनको जॉब मिलती है वो भी बहुत अच्छे लेवल की नहीं मिल पाती। इवन अकुशल जॉब उन्हें स्वीकार करनी पड़ती है जिसका पेमेंट भी कम होगा। भारतीय समाज के एक बहुत बड़े हिस्से में जो लैंगिक भेदभाव के कारण बालिका मजदूरों की जो स्थिति है वो विशेष रूप से चिंताजनक है। लड़कों से ज़्यादा उनका शोषण होता है, शारीरिक शोषण, इवन यौन शोषण भी। अब क्या किया जा सकता है स्थिति को सुधारने के लिए? बहुत सारी पॉइंट्स हैं जिनको मेजर्स के रूप में अपनाया जा सकता है। बालिकाओं की स्थिति की सुधार के लिए एक दीर्घकालीन समन्वित कार्रवाई की आवश्यकता पड़ती है, जिसमें सरकार, शैक्षणिक संस्थान, मास मीडिया, गैर सरकारी संगठन और समादूर जो समुदाय आधारित संगठन हैं, वो सब मिलकर शामिल होते हैं, काम करते हैं। भारत सरकार ने भी खुशहाल और स्वस्थ बालिका के उद्देश्य से कई कल्याणकारी कार्यक्रम शुरू किए हैं, जैसे बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ। इन मेजर्स में हम सबसे पहले एक इकोनॉमिक मेजर्स अपना सकते हैं। यह बहुत महत्वपूर्ण है कि जिन लोगों की बेटियाँ हैं, उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए उचित उपाय किए जाएँ। उदाहरण के लिए विभिन्न जो ग्रामीण रोज़गार योजनाएँ हैं, उनमें काम के अवसरों का निर्धारण करते समय उन लोगों को प्राथमिकताएँ दी जाएँ जिनके घर में बेटियाँ हैं। उनके आसपास के सरकारी बैंकों में उनके अकाउंट खुलवाए जाएँ जॉइंट, जहाँ केंद्र सरकार या राज्य सरकार कुछ अमाउंट डाले जो उस बच्ची के न्यूट्रिशन और विकास, स्टडी के लिए खर्च किया जा सके, परिवार उसे बोझ ना समझे। उसके बाद है प्रोवाइडिंग इक्वल अपॉर्चुनिटीज़। लिंग के आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं होना चाहिए। लड़कियों को लड़कों के समान अवसर उनको दिए जाने चाहिए। बालिकाओं के कल्याण पर अधिक ध्यान दिया जाना चाहिए ताकि वे इन समान अवसरों का लाभ उठा सकें। लड़कियों को प्रत्येक काम के लिए प्रतिस्पर्धा करने का समान अवसर दिया जाना चाहिए। समान काम के लिए समान वेतन की पेशकश की जानी चाहिए और विकलांग और जो सामाजिक रूप से वंचित लड़कियाँ हैं, उनको नौकरी के थोड़े अधिक अवसर मिलने चाहिए। एजुकेशनल मेजर्स, शिक्षा से संबंधित उपाय। भारत सरकार ने पहले ही यह सुनिश्चित कर लिया है शिक्षा के अधिकार कानून के तहत कि 14 वर्ष तक की आयु की सभी लोगों को, सभी बच्चों को, चाहे वो लड़का है या लड़की है, बुनियादी प्राथमिक शिक्षा प्रदान की जाए। इसके साथ साथ सरकार को यह भी सुनिश्चित करना चाहिए कि लड़कियों को अधिक से अधिक पढ़ाई करनी यदि वो चाहती हैं तो वो कर सकें। इसके लिए विशेष रूप से पिछड़े क्षेत्रों में स्नातक स्तर की जो शिक्षा है वो मुफ़्त में प्रदान की जानी चाहिए लड़कियों को, और महिला ओनली जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, शिक्षा संस्थान है, उनका भी संचालन करना चाहिए। सोशल अवेयरनेस, समाज में जागरूकता। निम्नलिखित तरीकों से हम बालिकाओं के विभिन्न पहलुओं के बारे में जागरूकता फैला सकते हैं समाज में कि एक तो स्थानीय इलाकों के जो प्रोमिनेंट पॉइंट्स है वहाँ पर पोस्टर्स लगाएँ विभिन्न भाषाओं में। बालिका से संबंधित विभिन्न मुद्दों और समाधान पर केंद्रित टीवी शोज, रेडियो शोज और जो स्ट्रीट प्लेज हैं उनका आयोजन करवाया जा सके। जमीनी स्तर पर भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए सभी स्तरों पर जो स्थानीय निकाय हैं वो सेमिनार आयोजित करवा सकते हैं। न्यूट्रिशनल मेजर्स, पोषण संबंधी उपाय। मध्य जो मिड डे मील प्रोग्राम है, मध्याह्न भोजन कार्यक्रम, वो पोषण की कमी से होने वाली बीमारियों को रोकने के साथ साथ लड़कियों और लड़कों को भी इवन स्कूली शिक्षा के लिए प्रोत्साहित करने के लिए एक बहुत बढ़िया साधन है।
कुपोषित बालिकाओं के लिए एक विशेष पूरक कार्यक्रम अलग से शुरू किया जाना चाहिए। विशेष रूप से लड़कियों में रिकेट्स की रोकथाम के लिए विटामिन डी सप्लीमेंटेशन दिया जाना चाहिए। जो राष्ट्रीय डीवर्मिंग डे है टेंथ ऑफ फेब्रुअरी, जब सब बच्चों को एल्बेंडाजोल टैबलेट दी जाती है पेट के कीड़ों को समाप्त करने के लिए, वो भी एक बहुत अच्छा उपाय है न्यूट्रिशनल स्टेटस को इम्प्रूव करने के लिए। और कुछ राज्यों में तो एनीमिया को रोकने के लिए आयरन टैबलेट्स भी बच्चियों को दी जा रही हैं, वो भी एक अच्छा उपाय है। एक उपाय ये हो सकता है कि जो होम विजिट होती है हेल्थ वर्कर्स के द्वारा, उसमें लड़कियों पर विशेष ध्यान दिया जाए। जो सामुदायिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं वो जब घर का दौरा करती हैं तो उस दौरान जो लड़कियां सामने नहीं आती हैं परिवार की, उनको नेग्लेक्ट किया जाता है, उनको स्पेशल पूछें कि वो बेटी आपकी कहाँ है, उसका हेल्थ चेकअप जरूर करें, specially nutritional status, height, weight, growth, और यदि कुछ प्रॉब्लम या समस्या निकल रही है, कुछ बीमारी निकल रही है, तो परिवार को प्रोत्साहित करें कि उस बच्ची को लेकर वो स्वास्थ्य केंद्र आएं और उसके लिए उचित उपचार करवाएं। एडॉप्शन ऑफ गर्ल्स, यानी जो लड़कियां हैं उनको गोद लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए लोगों को, विशेषकर जो विकलांग बच्चियां हैं, अनाथ बच्चियां हैं। और बड़े पैमाने पर गोद लेने के लिए NGO और जो औद्योगिक औद्योगिक घराने हैं उनको भी सरकार प्रोत्साहित कर सकती है। इससे हम अनाथ जो बालिकाएं हैं उनको बेहतर जीवन प्रदान कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ कानूनी प्रोटेक्शंस भी हैं लड़कियों के लिए। बहुत सारे ऐसे कानून हैं जो बालिकाओं को शोषण से बचाते हैं, जैसे बाल विवाह अधिनियम, बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006, दहेज निषेध अधिनियम 1961, बाल श्रम निषेध अधिनियम 1986, medical termination of pregnancy MTP act 1971 और कार्यस्थल पर महिलाओं का जो यौन उत्पीड़न है वो अधिनियम 2013। ये सब उन बच्चियों के, महिलाओं के शोषण को रोकने के लिए किए गए कुछ कानूनी उपाय। ऐसे ही उपयोगी लेक्चर्स देखने के लिए आप YouTube channel my student support system को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले लेटेस्ट अपडेट्स का। Facebook page my student support system को आप लाइक कर सकते हैं। नोट्स बनाने के लिए, कंटेंट देखने के लिए my nursing students dot blogspot dot com ये BLOGGER विजिट करें। फॉलो कर सकते हैं मुझे Twitter पर, Instagram पर और Facebook group nursing notes join कर सकते हैं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।